बात करते हैं टीवी serial mera balam thanedaar के अपकमिंग एपिसोड की, तो आप देखने वाले हैं कि कैसे मीठी माई के ऊपर ऑलरेडी Bulbul को हो चुका है शक और इसीलिए वो मीठी माई से डायरेक्ट नहीं बल्कि इनडायरेक्टली करना चाहती है ये कंफर्म कि उसका जो Veer है, जो उसे शक है कि वो मुसीबत में है, क्या वो सही है या गलत, इसीलिए करने वाली है Bulbul बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग एफर्ट। वो कहने वाली है मीठी माई से ये ख़ास बात कि आपने हमारे और थानेदार साहब के लिए कितना कुछ किया है, इसीलिए मैं भोग बनाना चाहती हूँ आपके आश्रम में, प्लीज़ आप मुझे भोग बनाने की परमिशन दे दीजिए, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। यहाँ पर पहले तो मीठी बिल्कुल भी परमिशन नहीं देती है Bulbul को ये काम करने की, लेकिन जब वो Bulbul की इतनी रिक्वेस्ट सुनती है, जब वो Bulbul को इतना फोर्स करते देखती है, वो फाइनली मान जाती है और वो कहती है कि ठीक है तुम बना लेना भोग। और Bulbul इतनी ज़्यादा खुश हो जाती है कि वो फूल ही नहीं समाती। और यहीं से शुरू होगा Bulbul और Veer के कम्युनिकेशन का एक नया ट्रैक। शो के अपकमिंग एपिसोड में दिखाया जाएगा कि Bulbul Veer तक पहुंचाने वाली है अपने दिल की बात, जिसके चलते वो बनाने वाली है हलवा और हलवे में डालने वाली है ढेर सारी किशमिश। इतना ही नहीं, ये Veer के लिए एक सिग्नल होगा जहाँ पर किडनैपर्स Veer को मजाक उड़ाते हुए कहते नजर आएंगे कि ये ले तू हलवा खा ले, जानता है किसने बनाया है, तेरी ही बीवी ने। तो जैसे ही Veer हलवा देखता है वो शौक हो जाता है कि Bulbul को तो पता है मैं किशमिश नहीं खाता, तो आखिर इसने इस हलवे में इतनी सारी किशमिश क्यों डाल दी है। वेल वेल यही तो है शो की कहानी में ज़बरदस्त ट्विस्ट, क्योंकि Bulbul यही कंफर्म करना चाहती है कि ये Veer जिंदा है या नहीं है। Veer यहाँ पर हलवे में से सारी किशमिश इकट्ठी करके बी बना करके उसे वापस भेजेगा और जैसे ही Bulbul उस बर्तन को देखेगी जिसमें बी होगा किशमिश का, वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगी। वो समझ जाएगी कि उसका जो मैसेज है वो Veer तक पहुंच गया है और वो समझ जाएगी कि Veer अभी ज़िंदा है। अब ऐसे में कौन सी नई प्लानिंग, कौन सी नई स्ट्रैटेजी को फॉलो करके Bulbul Veer को अपने पास बुलाने में कामयाब हो पाएगी, देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग। वेल, फिलहाल तो ऐसी ही एक्सक्लूसिव अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।